सेंधा नमक अब जानते हैं कि इसे हम क्यों खाते हैं और इसका सेवन सफेद नमक से ज्यादा क्यों नहीं कहते लोग ऐसा क्या हुआ इतिहास में जो घरों में 5-5 साल भरा रहता था अब इसे आपको खाने के लिए लेना पड़ रहा है और यह बड़ा आश्चरी की बात है अब हम सेंधा जितना भी जहर है उसे संग्रहित कर पकड़ कर रखता है उसे शरीर से बाहर जाने नहीं देता जबकि दूसरा जो सेंधा नमक है जिसका हम उपयोग नहीं करते जिसे आप खाने में इस्तमाल नहीं करते हैं उस नमक का क्यमिकल नाम है पोटेशियम क्लोराइड और इस पोशक तत्व आपके लिए वर्दान है यह पोशक तत्व आपको 130 बीमारियों से दूर रख सकते हैं इन में से 22 तत्व ऐसे हैं जो आपके शरीर के निउट्रिशन लेवल को ठीक रखने में मदद करते हैं इसमें पाया जाने वाले में पोशक तत्व जो हैं उनका नाम है यह इतना शुद्ध नमक होता है कि आप इससे उपवास कर सकते हैं इसके फैयर इस प्रकार है इसके सेवन करने से आखों की रोशनी बढ़ने लगती है गर्ब धारन करने वाली महिलाओं को ताकत देता है मरदाना ताकत को बढ़ाता है अगर आपको कमजोरी लग रही हो च पीने से 5 मिनट में चक कर आदी आने बंद हो जाएंगे अगर आपको भूक न लगती हो जिस दिन भारी चीजों का सेवन करना है तब खाने से 10-15 मिनट पहले सिंधा नमक और आधा इंच अद्रक को चवा चवा कर खा लें आप दिखेंगे 10 मिनट के अंदर कोल कर भूक अगर आपको लो बीपी की शिकायत है तो आपको इसका निहमित सिवन करना चाहिए इससे बड़ा फायदा होगा रोज सुबा एक गलास पानी में एक छोड़ा चमत सेधनमक डाल कर ज़रूर पीए 20 दिन में लो बीपी की शिकायत दूर हो गया अगर आपको हाई बीपी की शरीर पर मलने से शरीर साफ हो जाता है चेहरा दमक ने लगता है सिधनमक यूस करने से वसा यन 여기 fat घटता है चरीर सुंदर सुडॉल होता है बीपी वालों के लिए वरदान है सेधनमक सिंधा नमक daily routine में इस्तमाल करने से as a replacement सफेद नमक के तो ये बीपी को इंट्रोल करने लगता है और ये जो साधा वाला नमक है ये एक जहर है इसमें शरीर के काम के मात्र 3-4 ही मिनल मौझूद होते हैं जो लोगों को ना भी मिले तो किजन की दूसरी वस्तूओं से मिल सकते ह नमक में जो extra iodine मिला होता है वो बस सारी वीमारीं को कारण होता है शायद ये आपको पता हो कि नमक का काम जो होता है वो नमी को खीच लेना होता है आपको पता हुआ कि पहले जो नमक आता था इसको खुला छोड़दे तो गीला गीला हो जाता था मगर आज का नमक Extra Free-flowing है जो कभी गीले नहीं होता क्योंकि इसमें जो नमी को आने वाले मिनरल थे वो हटा दिये गए हैं और नमी को सुकारने वाले केमिकल मिलाए हैं जो बहुत ही खतरनाक है जिसका नाम है अलमूनियम, सिलिकेट और पोटाशियम, आयोडेट ये दोनों ही केमिकल शरीर के बाहर नहीं निकल पाते हैं क्योंकि ये बहुत ही हैवी होते हैं जिससे किड़नी लिवर फिल्टर नहीं कर पाते हैं इसलिए बीपी अटाक, परालेसिस, आंखों का ऑपरेशन, किड़नी फि खासन साथ तब ये हमारे पर रिसर्च कर रही थी, भारती लोग इतने मजबूत और स्वस्त कैसे रहते हैं, उनकी रिसर्च में पाया गया कि ये लोग सेंधा नमक खाते हैं, समुद्री नमक नहीं, और अंग्रेजों को पता लग गया कि वो समुद्री नमक खाने के आदी गांधी जी के हां तो नमक का सत्यागरा करा के समुद्री नमक का टैक्स अटा दिया गया जिसका भारती को कोई भी काम नहीं था, और वहां से 17 साल बाद, 1947 में भारत से पाकिस्तान का अलग कर दिया गया, जिसमें सिद्धा नमक भारत से दूर हो गया, क्योंकि ये सिद्ध सब भूलते गए हम कभी सेध Gmail नमक खाते थे यह याद ही नहीं डा किसी को बस यही कह रहा है दोस्तों की सेधननमक हम आज भी नहीं खा रहे हैं तो हमने आपको सारिय जानकारी दे दीये ही कि सेधननमक कितना ज्यादा पावरफुल कितना ज्यादा इस्तेमाल करने लायक है और आज से ही आप इस्तेमाल करना शूरू करें खासकर B.P की पेशेंट आशा करना शूरू करें उन्हें स्वास तलाब जरूर होगा साधा नमक जहर है ये बात समझ लें और इसे वीडियो को जितना हो सके अपने friends family relatives में share करना बिलकुल न भूले मिलते हैं अगरे दिलचस्प वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद